नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Mahavir Jayanti पर राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने दी बधाई। Patna AIIMS में तैयार हो रहा 300 plus bed का critical care unit भवन। कपड़ा फेंक कर Kajal बनी Bihar की टॉप डिस्कस थ्रो खिलाड़ी। आकांक्षा दुबे के परिवार से मिले Pawan Singh. कल के मैच के बाद कप्तान धोनी ने बॉलर्स को दिया अल्टीमेटम। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Mahavir Jayanti पर राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने दी बधाई। आज यानी कि 4 अप्रैल को जैन धर्म का प्रमुख त्योहार Mahavir Jayanti है, जिसे पूरे देश में बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। ऐसे में आज Mahavir Jayanti को लेकर Bihar के मुख्यमंत्री और राज्यपाल के द्वारा राज्यवासियों को बधाई एवं शुभकामनाएं दी गई है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने ट्वीट कर लिखा है, भगवान महावीर की जयंती के अवसर पर उन्हें सादर नमन। हमें भगवान महावीर के सत्य और अहिंसा के संदेश को अपनाने का संकल्प लेना चाहिए। वहीं Bihar के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के द्वारा शुभकामनाएं देते हुए कहा गया है कि हमें भगवान महावीर स्वामी द्वारा निर्दिष्ट मार्ग का अनुसरण कर सभ्य, शांतिपूर्ण एवं क्षमता मूलक समाज के निर्माण का संकल्प लेना चाहिए। उन्होंने सत्य, अहिंसा, त्याग, संयम और अपरिग्रह का संदेश दिया है। Patna AIIMS में तैयार हो रहा 300 plus bed का critical care unit भवन। Patna AIIMS के निदेशक डॉक्टर जी के पॉल के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार एम्स के मानक स्टैंडर्ड को मेंटेन करने के लिए Bihar की राजधानी Patna AIIMS में मरीजों के लिए 300 plus bed का critical care unit भवन तैयार किया जा रहा है। बता दें कि इस भवन के निर्माण का कार्य शुरू कर दिया गया है, जिसे 2024 तक पूरा कर लिए जाने का लक्ष्य रखा गया है। उनके द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इस कड़ी में जी प्लस टू का एक नया भवन बर्न केयर ट्रीटमेंट के लिए बन रहा है, जिसमें कुल 90 बेड लगाए जाएंगे। उन्होंने बताया कि Patna AIIMS में इक्विपमेंट की कमी को दूर करने के लिए लगभग संतानवे करोड़ के इक्विपमेंट के खरीदने की प्रक्रिया चल रही है, जो एक महीने के अंदर अस्पताल को उपलब्ध हो जाएगी। 30 अप्रैल को मिथिला रोजगार मेला में 230 कंपनियां युवक युवती को देगी नौकरी। दरभंगा मैथिल समन्वय समिति के संरक्षक सह संदीप यूनिवर्सिटी के संस्थापक डॉक्टर संदीप झा के द्वारा प्रेस वार्ता में दी गई जानकारी के अनुसार 30 अप्रैल को मिथिला की डॉक्टर नागेंद्र झा स्टेडियम में दरभंगा मैथिल समन्वय समिति की ओर से मिथिला रोजगार मेला का आयोजन किया जा रहा है। बता दें कि इस मेले में युवक युवतियों को रोजगार भी दिया जाएगा। दरअसल इस मेले में देश के करीब दो सौ तीस कंपनियां भाग लेने वाली हैं, जो योग्यता के अनुसार युवाओं को रोजगार देंगी। इसमें भाग लेने के लिए बेरोजगार युवाओं को ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। डॉक्टर संदीप झा के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इस मेले का आयोजन युवाओं को सभी क्षेत्रों में रोजगार दिलाने के लिए किया जा रहा है। Bihar में फर्जी शिक्षकों पर Vigilance ने कसा शिकंजा। डीपीओ स्थापना डॉक्टर प्रफुल्ल कुमार मिश्र के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार Bihar के मुजफ्फरपुर में वर्ष 2006 से 15 तक फर्जी शिक्षकों को बचाने वाली नियोजन इकाइयों के खिलाफ संबंधित थाने में मुकदमा दर्ज कराया जाएगा। बता दें कि नियोजन इकाइयों को चिन्हित करने की जिम्मेदारी बीईओ को दी गई है। बता दें कि जुलाई 2015 से नियोजित शिक्षकों के प्रमाण पत्रों की जांच निगरानी अन्वेषण ब्यूरो के द्वारा की जा रही है और अब तक 3000 से अधिक शिक्षकों का फोल्डर निगरानी टीम को नहीं मिला है। वहीं डीपीओ के द्वारा सभी बीईओ को भेजे गए पत्र में कहा गया है कि अनुपालन प्रतिवेदन उपलब्ध नहीं होने पर अनियमितता व गबन के मामले में संबंधित बीईओ भी उत्तरदायी होंगे। जातीय जनगणना के दूसरे चरण की रणनीति पर हुई चर्चा। बीते दिन बिहार जाति आधारित गणना 2022 के दूसरे चरण को लेकर बिहार के मुख्य सचिव आमिर सुबहानी की अध्यक्षता में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से एक समीक्षा बैठक आयोजित की गई, जिसमें जिलाधिकारी शामिल हुए। बता दें कि इस बैठक में जाति आधारित गणना के दूसरे चरण की तैयारियों एवं महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा की गई, ताकि जाति आधारित गणना के दूसरे चरण को सफलतापूर्वक किया जा सके। बता दें कि इस दौरान मुख्य सचिव के द्वारा संबंधित पदाधिकारियों को कई आवश्यक निर्देश दिए गए। मालूम हो कि इस दौरान इस अवसर पर जिलाधिकारी गया डॉक्टर त्यागराजन एसएम, अपर समाहर्ता मनोज कुमार, जिला सांख्यिकी पदाधिकारी वरीय उप समाहर्ता अमरीश कुमार, आईटी मैनेजर उपस्थित रहे। इस कारण से Pradhan Mantri Awas Yojana में चयनित 400 लाभुकों से राशि वापस लेगी सरकार। बिहार की राजधानी पटना में Pradhan Mantri Awas Yojana में चयनित करीब 400 लाभुकों से सरकार के द्वारा राशि वापस ले लिए जाएंगे। बता दें कि सरकार की ओर से ऐसा इसलिए किया जा रहा है क्योंकि राजधानी पटना से करीब 400 मामले ऐसे उजागर हुए हैं जिन्होंने इस योजना के तहत दी गई राशि से घर बनाने का काम नहीं किया है। बता दें कि इन 400 लाभुकों के खिलाफ सर्टिफिकेट केस दर्ज किया गया है और अब इनसे सरकार के द्वारा दी गई राशि की वसूली कर ली जाएगी। इसके साथ ही जिले में इस योजना के तहत इस महीने में सात हजार घरों को कंप्लीट करने का लक्ष्य रखा गया है। इसके लिए जिन लाभुकों को राशि नहीं मिली है उनके निर्माणाधीन घरों की स्थिति को देखकर राशि का भुगतान कर दिया जाएगा। खपरा फेंककर Kajal बनी बिहार की टॉप डिस्कस थ्रो खिलाड़ी। ये तो आपने सुना ही होगा कि कुछ पाने का जुनून हो तो इंसान क्या कुछ नहीं कर सकता। इसी का उदाहरण नक्सल प्रभावित क्षेत्र इमामगंज की 14 साल की बेटी Kajal कुमारी ने दिखा दिया है। दरअसल बिहार की इस बेटी ने बिना किसी की मदद से बिहार की टॉप डिस्कस थ्रो खिलाड़ी में अपना नाम शामिल करवा लिया है। आपको यह जानकर हैरानी होगी कि Kajal ने डिस्कस थ्रो किसी से ट्रेनिंग लेकर नहीं सीखी है, बल्कि बचपन से खपड़े से खेलते हुए सीखी है और आज वो आगे बढ़ते हुए राज्य स्तरीय खेल में टॉपर बन चुकी है। मालूम हो कि Kajal के पास पहले डिस्कस थ्रो नहीं थी, लेकिन उसकी प्रतिभा को देखते हुए एक समाज सेवी ने उसकी मदद की और उसे डिस्कस थ्रो दी। अब वह नेशनल स्तर पर देश के लिए खेलना चाहती है।
आकांक्षा दुबे के परिवार से मिले Pawan Singh. भोजपुरी अभिनेत्री अक्षरा सिंह के बाद अब भोजपुरी सुपरस्टार Pawan Singh ने आकांक्षा दुबे के परिवार वालों से मुलाकात की और उन्हें सांत्वना दी। इसके अलावा उन्होंने इस घटना से जुड़ी सारी जानकारी भी हासिल की है। बता दें कि इस दौरान उन्होंने कहा कि आकांक्षा को न्याय मिलना चाहिए। उन्होंने कहा कि इस लड़ाई में वे आकांक्षा के परिवार वालों के साथ खड़े हैं। उन्होंने कहा कि वो आकांक्षा के आत्महत्या की खबर पर यकीन नहीं कर पाए थे। आकांक्षा एक हंसने और खेलने वाली लड़की थी, वह अंदर से बहुत बहादुर थी, उनके मौत की वजह से सामने आनी चाहिए। बता दें कि इस मौके पर Pawan Singh ने कोर्ट पर भरोसा भी जताया है और उन्हें विश्वास है कि आकांक्षा को न्याय जरूर मिलेगा। Bihar में सार्वजनिक वाहनों में tracking device लगाने का काम बेहद धीमा। परिवहन विभाग के द्वारा पिछले साल 1 सितंबर 2022 से महिलाओं और बच्चों की सुरक्षा को लेकर यह अनिवार्य कर दिया गया था कि राज्य के सभी सार्वजनिक गाड़ियों में व्हीकल लोकेशन tracking device लगा होना चाहिए और साथ ही पुराने सार्वजनिक वाहनों को फिटनेस सर्टिफिकेट तभी उपलब्ध करवाए जाएंगे जब वाहन में VLTD लगा होगा। लेकिन बता दें कि राज्य में यह काम काफी धीमा चल रहा है। दरअसल सितंबर 2022 से फरवरी 2023 तक राज्य के केवल 8000 सार्वजनिक वाहनों में ही VLTD लगाया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इसके लिए बाकायदा बेली रोड स्थित विश्वेश्वरैया भवन में कमांड सेंटर बनाया गया है, जिसका उद्घाटन परिवहन मंत्री शीला मंडल के द्वारा 1 सितंबर 2022 को किया जा चुका है। मालूम हो कि नियम के अनुसार एक कैब में कम से कम 3 VLTD को लगाना जरूरी है। इस तरह बस में 4 VLTD को लगाना जरूरी है। हाईकोर्ट ने Bihar में रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट की कमी पर सरकार से मांगा जवाब। बीते दिन सोमवार को पटना हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के वी चंद्रन की अध्यक्षता वाली खंडपीठ के द्वारा Bihar में पर्याप्त संख्या में निबंधित और योग्य फार्मासिस्ट नहीं होने के कारण लोगों के स्वास्थ्य पर होने वाले असर को लेकर मुकेश कुमार द्वारा दायर लोकहित याचिका पर सुनवाई की गई। बता दें कि इस मामले को लेकर कोर्ट के द्वारा राज्य सरकार से तीन सप्ताह में जवाब तलब किया गया है। मालूम हो कि याचिकाकर्ता के अधिवक्ता के द्वारा कोर्ट को बताया गया कि डॉक्टरों द्वारा लिखी गई पर्ची पर निबंधित फार्मासिस्ट द्वारा दवा नहीं दी जाती है और बहुत सारे सरकारी अस्पतालों में अनिबंधित नर्स ANM clerk ही फार्मासिस्ट का कार्य करते हैं, जो बिना जानकारी और योग्यता के ही मरीजों को दवा बांटते हैं, जिससे मरीजों के स्वास्थ्य पर असर पड़ता है। सामाजिक न्याय को लेकर All India Federation for Social Justice conference में बोले तेजस्वी। बीते दिन सोमवार को Bihar के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav All India Federation for Social Justice की प्रथम नेशनल कॉन्फ्रेंस में सभी को संबोधित करते हुए भाजपाई राजनीति को मुंहतोड़ जवाब दिया है। उन्होंने कहा कि भाजपा शुरू से ही आरक्षण और पिछड़ा विरोधी है, उसका चाल चरित्र, नीति और नियत हमेशा सामाजिक न्याय के खिलाफ रहा है। उन्होंने कहा कि हमने पिछड़ों की आबादी एक अनुपात में यूनिवर्सिटीज, सरकारी नौकरियों एवं केंद्रीय संस्थानों में हिस्सेदारी तथा निजी क्षेत्र में भी आरक्षण की सामूहिक मांग रखी है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीते दिन हुए इस कॉन्फ्रेंस को देश की विभिन्न पार्टियों के नेताओं और कई राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने भी संबोधित किया।
भोजपुरी फिल्मों की एक्ट्रेस ने थामा चिराग की पार्टी का हाथ। भोजपुरी फिल्मों की सुपरस्टार सीमा सिंह ने एक अहम कदम उठाते हुए नेता चिराग पासवान की राजनीतिक पार्टी लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास का हाथ थाम लिया है। बता दें कि आज देश की राजधानी दिल्ली में इकहत्तर नॉर्थ एवेन्यू नई दिल्ली में एक विशेष कार्यक्रम में सीमा सिंह ने खुद को लोक जनशक्ति पार्टी से जोड़ा है। अपने इस फैसले पर सीमा सिंह ने कहा कि 2018 में सौरभ कुमार से शादी होने के बाद मैंने फिल्मों में काम करना छोड़ दिया था, लेकिन मैं हमेशा से बिहार की जनता की सेवा करना चाहती थी। यही वजह है कि मैंने और मेरे पति समाज सेवी और बिजनेसमैन सौरभ कुमार जी ने आज लोजपा रामविलास को ज्वाइन करने का फैसला लिया है। लोगों ने मुझे इतने लंबे समय तक प्यार और सम्मान दिया है, मैं उस प्यार को लोगों की सेवा करके लौटाना चाहती हूं। उन्होंने कहा कि मैं पार्टी के द्वारा दी जाने वाली सारी जिम्मेदारी को निभाने को तैयार हूं। राजद के पूर्व विधायक नीरज यादव का निधन। राजद के पूर्व विधायक नीरज यादव की पूर्णिया के मैक्स सात अस्पताल में हृदय गति रुकने से असामयिक निधन हो गया। बता दें कि वह कटिहार जिले के बरारी विधानसभा क्षेत्र से राजद के पूर्व विधायक रह चुके हैं। उनके अचानक निधन होने से बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने शोक व्यक्त करते हुए कहा है, कटिहार के बरारी विधानसभा क्षेत्र के पूर्व विधायक नीरज कुमार जी का असामयिक निधन दुखद। वे एक कुशल राजनेता एवं समाज सेवी थे। दिवंगत आत्मा की चीर शांति तथा उनके परिजनों को धैर्य धारण करने की शक्ति प्रदान करने की ईश्वर से प्रार्थना है। वहीं उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने शोक व्यक्त करते हुए ट्वीट कर कहा, बरारी के पूर्व विधायक पार्टी के समर्पित जुझारू और कर्मठ युवा नेता श्री नीरज यादव जी के हृदय गति के कारण असामयिक निधन की खबर सुन मर्माहत और निःशब्द हूं। ईश्वर उनकी आत्मा को अपने श्री चरणों में स्थान तथा इस मुश्किल घड़ी में परिजनों को दुख सहने की शक्ति प्रदान करे। कल के मैच के बाद कप्तान धोनी ने बॉलर्स को दिया अल्टीमेटम। बीते दिन IPL 2023 के 16वें मैच के छठे मुकाबले में चेन्नई सुपर किंग्स की मैच लखनऊ सुपर जायंट्स के बीच खेली गई, जिसमें चेन्नई ने लखनऊ को 12 रनों से धूल चटाई। हालांकि इस दौरान चेन्नई की ओर से अच्छी गेंदबाजी नहीं की गई, जिस पर कप्तान एम एस धोनी बिल्कुल खुश नजर नहीं आए। वहीं उन्होंने बॉलर्स को अल्टीमेटम देते हुए कहा कि एक महत्वपूर्ण बात जो मैं कहना चाहता हूं कि उनको नो बॉल और अतिरिक्त वाइड बॉल फेंकने पर लगाम लगानी होगी, नहीं तो उन्हें नए कप्तान की अगुवाई में खेलना पड़ेगा। यह मेरी दूसरी वार्निंग है और इसके बाद मैं कप्तानी छोड़ दूंगा। लाजवाब हाई स्कोरिंग मुकाबला। हम सभी यह सोच रहे थे कि विकेट कैसा खेलेगा। यह एकदम परफेक्ट पहला मुकाबला था। मुझे लगा था कि पिच काफी धीमी होगी, लेकिन यह विकेट ऐसी थी जहां पर आप रन बना सकते थे। मैं इस विकेट से काफी हैरान था। तेज गेंदबाजी में आपको सुधार करने की जरूरत है। कंडीशंस के हिसाब से हमको गेंदबाजी करनी होगी। जरूरी यह है कि हम विपक्षी गेंदबाज क्या कर रहे हैं उस पर नजर रखें।
जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी मंगलवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए, जिसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है अभिषेक राज, कुश कुमार यादव, मृत्युंजय कुमार, रंजीत मिश्रा, नुन्नू गोलू कुमार, रवि कुमार राम, अनवर करीम खान, बाबूलाल मरांडी, मोहम्मद सकीर हुसैन, शंकर मुखिया, नौशद अंसारी, जितेंद्र ठाकुर, अशरफ नदीम, कौशलेंद्र कुमार सिन्हा, कन्हैया कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार सार्वजनिक वाहनों में tracking devices लगाने से लोगों को क्या फायदा मिलेगा? आप अपना जवाब हमें हमारी कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।